खेल खेल में और स्त्री जैसे लाइट हार्टेड कॉमेडी मूवीज के बीच रिलीज किया गया एक बहुत ही सीरियस टॉपिक को डील करता हुआ VEDAA. मूवी का जो थीम है वो कास्टिज्म के अराउंड है, उसी को ये मूवी प्रॉपरली प्रेजेंट करने की कोशिश करती है। कह सकते हो कि इंटेंशन अच्छा है, टॉपिक बहुत ही दमदार है, लेकिन मूवी में जो प्रेजेंटेशन किया गया है वो बहुत ही अजीब और आउटडेटेड फील होने लगता है। मेरे अकॉर्डिंग ऐसे रॉ टॉपिक के लिए एक रॉ मूवी बननी चाहिए थी, जैसे कि इसको जय भीम जैसी मूवी आई थी उसके जैसा नेचुरल रखा जाता, बट ये अदर वे में जाकर ये एक मसाला मूवी बनकर रह जाती है। मतलब आपको यहाँ over the top dialogues, over the top action, ये सब मिलने लगता है। अब देखो उसमें भी कोई गड़बड़ी नहीं है। हाँ, अगर आप एज अ मसाला मूवी इसको देखते हो तो आप एंजॉय करोगे, आपको लगेगा ठीक ही तो है। लेकिन जिस टॉपिक पे ये मूवी डील करती है उस पे ये मूवी और दूसरे तरह का सीरियसनेस ढूंढती थी, जैसे कि ऑडियंस जो है उनके लिए कोई मैसेज मिले, अनलाइक ये मूवी मार धाड़ और धूम धड़ाके में रह जाती है। चलो और डिटेल में बात करें और फर्स्ट हाफ पे आए तो फर्स्ट हाफ में दो कैरेक्टर्स को अच्छे से सेटअप किया जाता है, जहां पहले जॉन अब्राहम का जो कैरेक्टर है वो कैसे एक्स आर्मी ऑफिसर है, उसका कोर्ट मार्शल हो चुका है, इन सबसे उस कैरेक्टर को एक बहुत ही अच्छे से इनिशियल सेटअप दे दिया जाता है। दूसरी तरफ VEDAA की कैरेक्टर होती है जिसको शर्वरी वाघ ने अच्छा प्ले किया है, बहुत ही डिसेंट प्ले किया है। तो यहाँ उनको as a lower caste character दिखाया गया है और उनको क्या-क्या इशू फेस करने पड़ते हैं ये सब दिखाया जाता है। तो इनिशियल सेटअप कह सकते हो बहुत ही रॉ है। फर्स्ट हाफ जो है वो बहुत ही रॉ सेटअप करती है, लगता है कि हाँ रियलिस्टिक मूवी है। हाँ, ऐसा नहीं है कि फर्स्ट हाफ में कोई इशू नहीं है, फर्स्ट हाफ में एक बहुत ही एब्रप्ट कट था। अगर मूवी देखे होगे तो आपको पता होगा, क्योंकि भाई VEDAA की जो कैरेक्टर रहती है उसका एक प्रॉपर ट्रेनिंग मोन्टाज चलते रहता है एंड वहां एब्रप्ट कट लगकर अचानक से एक होली का सॉन्ग आ जाता है स्टोरी को आगे बढ़ाने के लिए। और ऐसे कई सारे मिस्टेक्स इवन फर्स्ट हाफ में भी हैं। वो पूरा स्पोर्ट्स वाला जो एंगल था उसका भी कोई एक्सप्लेनेशन, कोई प्रॉपर यूज नहीं दिया गया, वो बस मूवी में था। क्यों था इसका कोई पर्टिकुलर रीजन, उसमें कोई डेप्थ ऐड नहीं किया गया है। बट हाँ, ओवरऑल जो फर्स्ट हाफ है वो डिसेंट है, काफी रॉ लगता है, अपने टॉपिक से ऑनेस्ट लगता है। लेकिन वही ये मूवी जैसी सेकंड हाफ में जाती है ये मूवी कुछ और ही बन जाती है। एक तरह से कह सकते हो सेकंड हाफ ये एक प्रॉपर एक्शन ड्रामा टाइप की मूवी बन जाती है, जहां कई सारे स्लो मोशन वाले एक्शन सीक्वेंस हैं, कई सारे हीरोइक एंड विलन वाले डायलॉग्स हैं, फेस ऑफ हो रहा है, कैट एंड माउस वाला चेज हो रहा है, और इसी में सेकंड हाफ को बहुत लंबा खींच दिया गया है। मेरे अकॉर्डिंग मुझे लगा कि सेकंड हाफ जो है वो जो मेन टॉपिक होता है मूवी का उससे भटक जाता है और एक्शन मूवी के जॉनरा में घुस जाता है, जहां भाई जॉन अब्राहम का जो कैरेक्टर है उसको किसी भी वे में VEDAA को बचाना होता है। अब देखो फर्स्ट हाफ तो बहुत ही अच्छे से सेटअप कर दिया जाता है, लेकिन सेकंड हाफ में बस एक लाइन की स्टोरी बचती है कि भाई VEDAA को कैसे भी कोर्ट तक लेकर पहुंचना है, और उसी बात को इन्होंने बहुत देर तक स्ट्रेच किया है कई सारे एक्शन सीक्वेंस के साथ। और जहां फर्स्ट हाफ में कुछ एक दो एडिटिंग मिस्टेक्स थे, एब्रप्ट गाने थे, सेकंड हाफ प्लॉट होल से भर जाता है। मतलब कई चीजें ऐसी होती है जहां बस प्लॉट आर्मर का यूज किया गया है। मतलब आप समझ ही सकते हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, क्योंकि ये मसाला मूवी बन गई सेकंड हाफ में तो कई सारे सीन्स का सेंस नहीं बन रहा था। कह सकते हो कि राइटिंग में मसाला मूवी के चलते ये लोग मेन टॉपिक से ही भटक गए, कहीं दूर आ गए। और जिस तरह के एक्शन एंड डायलॉग्स यूज किए गए हैं वो आपको अर्ली टू की एक्शन मूवी की याद दिलाती है। एक तरह से कह सकते हो थोड़ा आउटडेटेड फील होती है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो इनिशियली मैं थोड़ा ज्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि जॉन अब्राहम ने बोला था कि भाई उनका जो कैरेक्टर है इस बार अलग है, वो कुछ अलग प्ले कर रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली वो वही कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं जो पिछले कई मूवीज में उन्होंने ऑलरेडी किया है, जहां उनके कैरेक्टर का कोई करीब का मर जाता है और वो गिल्ट और रिवेंज वाले फीलिंग में पूरी मूवी में रहते हैं। शर्वरी वाघ ने बोलूंगा कि बहुत ही डिसेंट परफॉर्म किया है, बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है अपने कैरेक्टर के लिए, लेकिन लाइमलाइट छीना है तो भाई अभिषेक बैनर्जी के कैरेक्टर ने। वो कैरेक्टर आपको देख कर लगता है कि भाई एक्टिंग तो मूवी में यही कर रहा है। अभिषेक बैनर्जी का एपिक परफॉर्मेंस है। इसके बाद आशीष विद्यार्थी जी है मूवी में, जिनको एग्जैक्टली वही कैरेक्टर मिला है जो कि उन्हें किल मूवी में मिला था, और बाकी ओवरऑल सपोर्टिंग कास्ट भी ठीक ठाक है। तो हाँ, इन कंक्लूजन ओवरऑल मूवी के बारे में बोलूं तो इसको दो वे में आप जज कर सकते हो। अगर आप एक मसाला मूवी के पॉइंट ऑफ व्यू से जज करोगे तो ये एक डिसेंट वॉच है। आप देखोगे तो इसमें बहुत ज्यादा कुछ एपिक भी नहीं है, बहुत ज्यादा कुछ बुरा भी नहीं है, लेकिन हाँ टॉपिक वाइज जो इस मूवी का टॉपिक है कास्टिज्म, उसको ये मूवी रॉ वे में हैंडल नहीं कर पाती है, रियलिस्टिक वे में हैंडल नहीं कर पाती है, जैसे कि जय भीम मूवी ने ऑलरेडी बहुत अच्छे से कर दिया है। तो हाँ, मुझको लगता है ऑडियंस की तरफ से इस मूवी को ओवरऑल मिक्स्ड रिएक्शन मिलने वाले हैं, कुछ को अच्छी लगेगी कुछ को बुरी। आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। मैं आपको मिलता हूँ फिर से किसी और रिव्यू के साथ। Till then, be desi, be nerd.